In this video we are going to discuss about homogeneous linear differential equation. तो कोई भी differential equation होमोजीनियस कब होगा? जब वो इस गिवन फॉर्म में होगा। अगर आप इस टर्म, इस इक्वेशन के हर एक टर्म को देखें ध्यान से तो क्या है ये हर टर्म y जितनी बार डिफ्रेंशिएट हुआ है into x to the power उतना आया है। जैसे d n y upon d x n है, तो इसमें y कितनी बार डिफ्रेंशिएट हुआ है, एन टाइम्स, तो इसके आगे क्या है, into x to the power n. अगर इस टर्म को देखें तो यहाँ पर y कितनी बार डिफ्रेंशिएट हुआ है x के रिस्पेक्ट में, एन माइनस वन टाइम्स, तो उसका जो कोफिशिएंट है वो वेरिएबल है, into x to the power n minus one. इस टर्म को अगर आप देखें तो y यहाँ पर कितनी बार डिफ्रेंशिएट हुआ है, एन माइनस टू टाइम्स, तो into x to the power n minus two. Means कोई भी गिवन differential equation आपको जब इस फॉर्म में दिखे कि वहाँ हर टर्म में y जितनी बार डिफ्रेंशिएट हुआ हो उसका जो कोफिशिएंट हो x हो, मीन्स वेरिएबल कोफिशिएंट हो, और उसकी पावर उतनी हो जितनी बार ये डिफ्रेंशिएट हुआ है, तो वो कैसा इक्वेशन होगा, Homogeneous linear differential equation. तो Homogeneous linear differential equation को पहचानने का तरीका तो पता हो गया आपको। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, पहले इसको हम चेंज करेंगे linear differential equation with constant coefficient. इसमें ये जो x है कोफिशिएंट है, ये क्या है, वेरिएबल है। तो पहले अब अभी तक हमने जो सीखा है वो कैसा सीखा है सॉल्व करना, कांस्टेंट कोफिशिएंट वाले। तो पहले इसको हम चेंज करेंगे constant coefficient linear differential equation में। उसके लिए हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में x को रिप्लेस करेंगे e to the power z से, या फिर z की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर x को e to the power z से रिप्लेस करते हैं तो z की वैल्यू क्या हो जाएगी, log x। और वहाँ पर x square d square y upon d x square को किससे रिप्लेस करेंगे, d into d minus one into y and x into d y by d x को d into y से। अब देखिए यहाँ पर जो मैंने लिखा है, अगर मैं कहती हूँ कि x cube into d cube y upon d x cube है तो क्या होगा, तो सिंपल सी बात है, अगर x d y by d x को रिप्लेस करें डी वाई से और x square d square y upon d x square को d into d minus one y से, तो सिंपल सी बात है ये किससे रिप्लेस होगा, d into d minus one into d minus two into y, इससे रिप्लेस होगा। अगर मान लीजिए ये x ना दे के ऐसे दिया हो कि x plus one into d y by d x, ये क्या है, x into d y by d x is equal to d y आपने लिखा है, या फिर इसको वन न लेके ए ले लेते हैं, x plus a into d y by d x, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, ए से इंटू करोगे, a into d y, means ये जो कोफिशिएंट सॉरी ये जो कांस्टेंट टर्म है वो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर ये स्क्वायर टर्म के साथ है कि अगर ये x प्लस ए का square into d two y upon d x two है तो ये क्या होगा, a square into d y.
ठीक, तो अब इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन लेते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे सॉल्व करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक क्वेश्चन लिया हुआ है, solve x square d two y upon d x two plus two x d y by d x plus y is equal to x to the power minus two. तो आप पहले इसको पहचानना सीखिए, कैसे पहचाना है कि ये होमोजीनियस इक्वेशन है। यहाँ पर क्या है, d two y upon d x two means y कितने टाइम डिफ्रेंशिएट हुआ है, टू टाइम्स। तो यहाँ पर x की पावर क्या है, टू। यहाँ क्या है, d y by d x means y सिर्फ एक बार डिफ्रेंशिएट हुआ है, तो x की पावर क्या है, वन। और यहाँ पर y डिफ्रेंशिएट नहीं हुआ है, सिर्फ वैसे ही y है, तो यहाँ पर एक कांस्टेंट टर्म है one is equal to x to the power minus two, ये q की वैल्यू है। तो आप इसको क्या करेंगे, पहले सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, x को e to the power z से रिप्लेस करेंगे। x is equal to e to the power z means क्या हो गया, अगर z की वैल्यू पूछे तो log x हो जाएगी। और यहाँ पर x square d two y upon d x two, इसको किससे रिप्लेस करोगे आप, d into d minus one into y. और x into d y by d x को किससे रिप्लेस करोगे, d इंटू वाई से। तो आप इस इक्वेशन में रखो x square d two y upon d x two की जगह क्या रखोगे, d into d minus one into y plus two x into d y by d x की जगह क्या रखोगे, d y, two d y plus y is equal to x to the power minus two. आप इसको ओपन करो, d square y minus d y plus two d y plus y is equal to x to the power minus two. तो ये क्या हो गया, डी स्क्वायर वाई, ये माइनस डी वाई और ये प्लस टू डी वाई, क्या हो जाएगा, plus d y plus y is equal to x to the power minus two. आप यहाँ से कॉमन लो तो क्या हो जाएगा, d square plus d plus one into y is equal to x to the power minus two. अब देखो यहाँ पर x to the power minus two है ना, यहाँ पर आपने x क्या कहा था, x is equal to e to the power z है, तो जहाँ भी इक्वेशन में x है वहाँ पर e to the power z रखो। तो ये एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, अगर x की जगह e to the power z रखते हो तो ये e to the power minus two z हो जाता है। तो अब ये इक्वेशन आपका y और x के फॉर्म में नहीं है, यहाँ पर भी स्टार्टिंग से ही आप रख दो x is equal to minus two x to the power minus two z, इसकी जगह ये हो जाएगा। तो ये जो आपका इक्वेशन बना वो कैसा हो गया कि d square plus d plus one into y is equal to e to the power minus two z. अगर अब आप इस सॉल्यूशन को ध्यान से देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपने ऐसे ही तो सीखा था, d square plus d plus one into y रहता था इज इक्वल टू ये क्यू कोई फंक्शन रहता था। वहाँ पर अब तक आपने क्या पढ़ा है, क्यू एक्स का फंक्शन रहता था, लेकिन आपने इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए एक्स को किससे रिप्लेस किया है, z e to the power z से। इसलिए अब ये जो Equation है वो वाई एक्स में ना होकर वाई जेड में हो गया। तो आप इसको वैसे ही सॉल्व करेंगे जैसे वाई एक्स के लिए करते थे पिछले बार। तो सिर्फ क्या करेंगे, फाइनल आंसर जो निकलेगा वहाँ जेड को फिर एक्स की वैल्यू में चेंज कर देंगे। अगर आपने x is equal to e to the power z माना है तो जेड क्या होगा, लॉग एक्स होगा। तो जहाँ भी जेड इक्वेशन में आएगा सॉल्यूशन में वहाँ पर आप क्या कर दोगे, लॉग एक्स रख दोगे। ये आपका इक्वेशन बन गया वाई और जेड के फॉर्म में। अब इसको लीनियर Differential Equation जैसे सॉल्व करते थे वैसे ही सॉल्व करेंगे। तो पहले इसका क्या करेंगे, हम C F value find out करेंगे, फिर इसकी P I value, फिर दोनों को ऐड कर देंगे, y is equal to C F plus P I value. तो CF निकालने के लिए पहले हम क्या करते थे, ऑक्सिलरी Equation फाइंड आउट करते थे। तो ऑक्सिलरी Equation कैसे फाइंड आउट करते हैं, यहाँ पर d को m से रिप्लेस करते हैं और y को वन से, राइट वाले पार्ट को ज़ीरो कर देते हैं। तो क्या हो जाएगा, m square plus m plus one is equal to zero. तो यहाँ से m की वैल्यू क्या आ जाएगी, आप फॉर्मूला लगाएंगे minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, माइनस वन बाई टू, ये सब आपको पता होगा क्योंकि बेसिक चीज़ें हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one minus four upon minus one by two plus minus square root of b square minus four a c upon two, यहाँ पर ये टू हटा दीजिए, माइनस वन। तो यहाँ से m की वैल्यू क्या आ जाएगी, minus one by two plus minus i root three by two. तो यहाँ से m की वैल्यू आ गई, ये किस फॉर्म में है, इमेजनरी फॉर्म में है। तो CF वैल्यू क्या होगी इसकी, C F is equal to e to the power कि माइनस सॉरी जो रियल पार्ट होता है वो ई के पावर में जाता है, माइनस वन बाई टू। अब आप यहाँ पर x नहीं लिखेंगे क्योंकि आपका जो सॉल्यू इक्वेशन है वो y और x के फॉर्म में नहीं होगा, y और z के फॉर्म में है। तो यहाँ पर x ना लिखे क्या लिखेंगे आप, z इंटू क्या आ जाएगा, c one cos root three by two into z plus c two sine root three by two into z. तो ये हो गई आपकी CF वैल्यू। अब P I वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, P I is equal to one upon d square plus d plus one into e to the power minus two z. अगर आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखें तो e to the power minus two z है, ये नीचे d square plus d plus one, तो ये फर्स्ट केस है P I value find out करने का। तो इसमें क्या करते हैं, डी को किससे रिप्लेस करते हैं, ए से। ए की वैल्यू यहाँ पर क्या है, माइनस टू, तो आप रिप्लेस कर दीजिए यहाँ पर वन अपॉन ये डी स्क्वायर है तो माइनस टू टाइम्स का whole square four minus two plus one, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, one upon three into e to the power minus two z. तो जो आपका सोल्यूशन बना वो क्या हो जाएगा, y is equal to C F plus P I. तो y is equal to C F क्या था आपका, E to the power minus one by two z into c one cos root three by two into z plus c two sine root three by two into z और P I value क्या थी आपकी, plus one upon three into e to the power minus two z. अब आपने स्टार्टिंग में क्या लिखा था कि x is equal to e to the power z, तो अगर मैं y और x के फॉर्म में SOLUTION को लिखूं तो z की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, log x। मीन्स जहाँ भी इस EQUATION में SOLUTION में x z है वहाँ क्या रखेंगे आप, log x। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, e to the power minus one by two into log x, c one cos root three by two into log x plus c two sine root three by two into log x plus one by three into e to the power minus two log x. तो आप इसको सिंप्लीफाई करके रख लीजिए सिंपल फॉर्म में। तो y is equal to e to the power minus one by two log x है, तो ये log की प्रॉपर्टी होती है, ये x की पावर में चला जाएगा, means x to the power minus one by two, और e into log, e to the power log है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, वन। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, e, सॉरी ये e तो हट जाएगा क्योंकि इसकी वैल्यू तो वन हो जाएगी, तो x के power minus one by two into c one log x plus c two sine root three by two into log x plus one by three. यहाँ से भी क्या चला जाएगा, ई एक्स की पावर में चला जाएगा, means x to the power क्या आ जाएगा, minus two, means x to the power minus two. तो ये आपका क्या हो गया SOLUTION जो आपने homogeneous linear differential equation solve किया था। तो इस तरीके से हम SOLUTION फाइंड आउट करते हैं homogeneous linear differential equation का। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे साइमल्टेनियस linear differential equation की, और ये हो गया आपका homogeneous linear differential equation. अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.